किस विटामिन की कमी के कारण आपको माइग्रेन का सामना करना पड़ता है? अगर आपने कभी माइग्रेन का सामना किया है तो आपको मालूम होगा कि ये बेहद दर्दनाक अनुभव होता है। इसके कारण आपके सूंघने, सुनने और देखने की क्षमता प्रभावित होने लगती है। उसके कारण आपको अंधेरा पसंद आता है। इसके कारण आपको उल्टी करने का मन करता है। आपका जी मिचलाता है। जब मैंने रिसर्च की तो मुझे कुछ ऐसा पता चला जिसकी मुझे पहले कोई जानकारी नहीं थी। माइग्रेन के अधिकांश कारण जेनेटिक होते हैं। मैंने जेनेटिक्स पढ़ी है और इसका मतलब ये नहीं है कि आपको इससे कभी भी छुटकारा नहीं मिलेगा। इसका मतलब ये होता है कि आपको एपिजेनेटिक फैक्टर्स को समझना होगा जो आपकी जेनेटिक्स से भी ऊपर होते हैं। ये आपकी इस जेनेटिक कमजोरी को खत्म करने में मदद कर सकते हैं। जब किसी इंसान को कोई जेनेटिक प्रॉब्लम होती है तो कुछ खास काम करने की उसकी काबिलियत सीमित हो जाती है। लेकिन अगर आप एपिजेनेटिक्स को समझ जाते हैं तो आप उस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। पाँच से ग्यारह क्लिनिकल ट्रायल्स में माइग्रेन की प्रॉब्लम में बड़ा सुधार देखने को मिला। चार ट्रायल्स में मिले जुले परिणाम दिखाई दिए, दो ट्रायल्स में कोई परिणाम नहीं दिखा। ऐसा इसलिए था क्योंकि शायद जेनेटिक उसका कारण नहीं था, किसी दूसरी प्रॉब्लम की वजह से लोगों को माइग्रेन का सामना करना पड़ रहा था। कई बार माइग्रेन के कारण आपकी आंख पर गहरा असर पड़ता है, इसलिए अगर आपको आंखों की प्रॉब्लम है, खासकर अगर आपकी एक आंख में प्रॉब्लम है, तो ये रेमेडी आपकी बड़े पैमाने पर मदद कर सकती है। माइग्रेन को लेकर हमें कई थ्योरीज देखने को मिलती हैं और कोई इसके होने का असली कारण नहीं जानता, लेकिन मैं आपको बता दूं कि माइटोकॉन्ड्रिया और माइग्रेन या सिरदर्द की इस प्रॉब्लम के बीच बहुत गहरा संबंध है, खासकर अगर आपका माइटोकॉन्ड्रिया अपनी काबिलियत से बहुत कम काम कर रहा है। इस स्थिति में आपके माइटोकॉन्ड्रिया में कोई खराबी आ जाती है जिसके कारण वो ठीक से काम नहीं कर पाता। जिस विटामिन की मैं यहाँ बात कर रहा हूँ, ये एक एंजाइम के साथ मिलकर काम करता है जो आपके माइटोकॉन्ड्रिया में एरोबिक मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने में मदद करता है। एरोबिक का मतलब होता है ऑक्सीजन के साथ होने वाला काम। जब आप फूड को एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं तो आप ऑक्सीजन का इस्तेमाल करके उस फूड को ऑक्सीडाइज करके उसे एनर्जी में बदलते हैं। अगर आपके शरीर में इस विटामिन की पर्याप्त मात्रा मौजूद नहीं है तो आपका नर्वस सिस्टम और दिमाग जरूरत से ज्यादा उत्तेजित हो जाएगा। ये बड़ी अनोखी बात है क्योंकि उस स्थिति में आपका माइटोकॉन्ड्रिया ठीक तरह से काम नहीं कर पाता और उसके कारण न्यूरॉन्स तेजी से इधर उधर भागने लगते हैं और फ्री रेडिकल्स शरीर को नुकसान पहुंचाने लगते हैं। शरीर में इन्फ्लेमेशन और ऑक्सीडेशन होने लगती है। ये प्रॉब्लम माइटोकॉन्ड्रिया से सीधे तौर पर जुड़ी हुई है। ये विटामिन आपको ग्लूटाथायोन बनाने में भी मदद करता है, जो एक स्पंज की तरह होता है। क्या आप जानते हैं कि इस विटामिन का नाम क्या है? इसे राइबोफ्लेविन या विटामिन B2 कहते हैं। मैं आपको बता दूं कि इसकी नॉर्मल मात्रा से आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। विटामिन B2 के रेजिस्टेंस को खत्म करने के लिए आपको इसकी मात्रा को बढ़ाना होगा, इसलिए आपको रोजाना इसकी 400 मिलीग्राम मात्रा लेनी होगी। लेकिन अगर आपके माइटोकॉन्ड्रिया में जेनेटिक प्रॉब्लम है तो आपको ज्यादा विटामिन B2 लेने की जरूरत पड़ेगी। अगर आप विटामिन B2 लेंगे तो ये विटामिन हाइपॉक्सिक या कम ऑक्सीजन वाली स्थिति को दूर करने में मदद करेगा। ये विटामिन ऑक्सीजन को बचाकर रखेगा और माइटोकॉन्ड्रिया इस ऑक्सीजन का अच्छी तरह इस्तेमाल कर पाएगा। मैं आपको एक दूसरी बात भी बताना चाहता हूं। पार्किंसन बीमारी को दिमाग की प्रॉब्लम भी कहते हैं। जब पार्किंसन की शुरुआत होती है तब ग्लूटाथायोन की कार्यप्रणाली काम करना बंद कर देती है।
इसलिए अगर आपके शरीर में पर्याप्त ग्लूटाथायोन नहीं है या अगर आपके शरीर को ऑक्सीडेशन से बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है तो उसके कारण आपके न्यूरॉन्स खराब हो सकते हैं। मैं आपको इसकी सलाह देना चाहता हूं और अगर आपको इससे मदद मिलती है तो आप नीचे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। इस प्रॉब्लम की रोकथाम करने के लिए मैं आपको रोजाना 400 मिलीग्राम विटामिन B2 लेने की सलाह दूंगा। चलिए मान लेते हैं कि आपको माइग्रेन का सामना करना पड़ रहा है। वैसे आपको मार्केट में इसकी 400 मिलीग्राम वाली टेबलेट शायद ना मिले, मुझे लगता है कि आपको 100 मिलीग्राम वाली टेबलेट आसानी से मिल जाएगी। इसलिए माइग्रेन होने पर आप 100 मिलीग्राम वाली एक टेबलेट ले सकते हैं। एक घंटे बाद फिर से 100 मिलीग्राम लें, थोड़ा इंतजार करें और एक घंटे बाद फिर से 100 मिलीग्राम विटामिन B2 लें और ऐसा तब तक करते रहें जब तक कि माइग्रेन का दर्द चला नहीं जाता। लेकिन ध्यान दें कि आपको रोजाना 400 मिलीग्राम से ज्यादा विटामिन B2 नहीं लेना चाहिए। मैं बस आपको विटामिन B2 और माइग्रेन के बीच के दिलचस्प कनेक्शन की जानकारी देना चाहता था ताकि आप अपनी मदद करने के लिए इसका इस्तेमाल कर सकें। सोडियम की कमी भी इसका एक कारण है। इसलिए अगर आप समुद्री नमक लेते हैं तो उससे माइग्रेन और सिरदर्द को कम करने में मदद मिल सकती है। माइग्रेन की एक दूसरी बात यह भी है कि इस स्थिति में हमें आमतौर पर ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस या फ्री रेडिकल्स से शरीर को पहुंचने वाली क्षति दिखाई देती है। अगर आप शक्तिशाली हर्बल एंटीऑक्सीडेंट लेते हैं तो आप कई बार माइग्रेन के दर्द को दूर कर सकते हैं। इसके लिए आप अदरक या हल्दी या दोनों ले सकते हैं। मैं आपको इन्हें लेने की सलाह दूंगा। मैंने सिरदर्द के संभावित कारणों पर एक दूसरा वीडियो भी बनाया है जिसकी जानकारी आपको जरूर होनी चाहिए और उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।